नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
नमस्कार दोस्तों, मैं शिवाली आपकी educator study for civil services में आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में हम upsc prelims 2019 का gs paper 1 discuss करेंगे। Study for civil services का फ्री टेलीग्राम ग्रुप है, इसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। UPSC, bpsc, uppsc, UPSSC, EPFO से रिलेटेड कोर्सेज़ की जानकारी आपको इन नंबर पर मिल जाएगी और इनके पेड ग्रुप भी आप इन्हीं नंबर पर कॉन्टैक्ट करके ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों स्टार्ट करते हैं। In the context of which one of the following are the terms pyrolysis and plasma gasification mentioned? Extraction of rare earth elements, natural gas extraction technologies, hydrogen fuel based automobiles, waste to energy technologies. इसका सही आंसर डी है, वेस्ट टू एनर्जी टेक्नोलॉजीज। इसका मतलब ये होता है जो भी वेस्ट मटेरियल होता है उससे एनर्जी को रिकवर करने की कोशिश की जाती है टरबाइन के थ्रू या फिर और किसी मेथड के थ्रू, जिससे क्या होता है हीट जनरेट होती है या फ्यूल या इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। ठीक है, इसमें क्या होता है हाई टेम्परेचर को यूज़ किया जाता है जिससे जो भी मटेरियल है उसको ब्रेक डाउन किया जा सके और इसमें कम ऑक्सीजन यूज़ होती है। ठीक है, तो इसका सही answer waste to energy technologies है। आगे बढ़ते हैं। Which of the following are in Agasthyamalai biosphere reserve? Agasthyamalai biosphere reserve में क्या है? Neyyar, Peppara, Shendurney wild life sanctuaries and Kalakkad, Mundanthurai tiger reserve, Mudumalai, Sathyamangalam, Wayanad wild life sanctuaries, Silent Valley national park, Koundinya, Gundla, Papikonda, Mukurthi, Kawal and Shri Venkateshwar wild life sanctuaries, Nagarjuna Sagar, Srisailam tiger reserve. तो इसका सही आंसर ए है। अगस्त्यमलाई में क्या है? Neyyar, Peppara, Shendurney wild life sanctuaries and Kalakkad, Mundanthurai tiger reserve. ठीक है, इसको इस्टेब्लिश कब किया था? 2001 में इस्टेब्लिश किया था। ये केरला और तमिलनाडु में है और ये world network of biosphere reserves का पार्ट है। 2016 में इसको रिकॉग्नाइज किया गया था world network of biosphere reserves का पार्ट, और ये यूनेस्को की world list of biosphere reserves में भी है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ए है। और ये इसकी लोकेशन क्या बताई? केरला और तमिलनाडु।
बताना इनमें से कौन सा सही है। Some species of turtles are herbivores. कुछ टर्टल्स की स्पेशीज़ होती हैं जो हर्बीवोर्स होती हैं, कुछ फिश की स्पेशीज़ होती हैं जो हर्बीवोर्स होती हैं, कुछ मेराइन मैमल्स होते हैं जो कि हर्बीवोर्स होते हैं, और कुछ स्नेक्स होते हैं जो कि विविपेरस होते हैं। देखिए इसका सही आंसर डी है। अब देखिए तीन वर्ड्स होते हैं, कार्निवोरस, हर्बीवोरस और ओमनीवोरस। हर्बीवोरस होते हैं, नाम से पता लग रहा है, हर्ब्स खाते हैं जो, मतलब प्लांट्स खाते हैं। कार्निवोरस मीट खाते हैं, मीट लेते हैं, ठीक है। और ओमनीवोरस बोथ, दोनों लेते हैं, प्लांट भी और मीट भी। जैसे ह्यूमन क्या है, ओमनीवोरस है, क्योंकि ह्यूमन प्लांट भी लेता है, वेजिटेरियन भी है और नॉन वेजिटेरियन भी, इसलिए, ठीक है। अब सी टर्टल्स जो होते हैं, तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर डी है, चारों ही ठीक है। देखिए सी टर्टल्स जो होते हैं वो कुछ कार्निवोरस भी होते हैं, कुछ हर्बीवोरस भी होते हैं और कुछ ओमनीवोरस भी होते हैं, ठीक है। अब मेराइन हर्बीवोरस हो गए, जैसे कि invertebrates, fish, reptiles, mammals, molluscs, ठीक है, ग्रीन सी टर्टल, ये हो गए। स्नेक्स क्या होते हैं, रेप्टाइल्स होते हैं, ठीक है। अब देखिए ये विविपेरस है। विविपेरस का मतलब ये होता है जो कि यंग वंस को बर्थ देते हैं, ठीक है। और इसी से रिलेटेड होता है एक ओवीपेरस। ओवीपेरस क्या होते हैं, जो एग्स देते हैं और फिर उसको हैच किया जाता है, ठीक है। तो इसमें दोनों होते हैं, ये विविपेरस भी होते हैं और ओवीपेरस भी होते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर डी हो गया। आगे बढ़ते हैं। अब वाइल्ड लाइफ दे रखी है और ये कहाँ पाए जाते हैं ये बता रखा है। Blue finned mahseer Kaveri river, Irrawaddy dolphin Chambal river, rusty spotted cat Eastern Ghats. सही आंसर इसका क्या है, सी इसका सही आंसर है, यानी फर्स्ट सही है और थर्ड सही है। ब्लू फिन्ड महिसीर आपको कावेरी रिवर के आसपास मिल जाएंगे, ठीक है, और rusty spotted cat Eastern Ghats में। अब देखिए जो कावेरी रिवर में होते हैं कुछ और भी होते हैं जो पाए जाते हैं, जैसे कि ब्लू फिंड हो गया, इसी तरह से अगर ऑरेंज फिंड है तो वो भी यहीं आता है, ठीक है। हम्प बैक्ड फिश है वो भी यहीं पर आता है। तो अगर मान लीजिए ये ना देके आपको ऑरेंज फिंड दे रखा हो तब भी यही आंसर होगा, ठीक है। बात करें अगर हम इरावेडी डॉल्फिन की, तो ये मिलती है इरावेडी रिवर में, जो कि कहाँ पर है, इजी है, म्यांमार में है, सबको पता है ये चीज़, ठीक है। उसके बाद मीकोंग में है और महाकाम जो कि इंडोनेशिया बोर्नियो में है। तो इसका सही आंसर सी है, फर्स्ट ठीक है और थर्ड ठीक है।
Why is there a great concern about mycobeads that are released into environment? They are considered harmful to marine ecosystem. They are considered to cause skin cancer in children. They are small enough to be absorbed by crop plants in irrigated fields, and they are often found to be used as food adulterants. देखिए, इसका सबसे सही आंसर ए है कि वो इसलिए हार्मफुल होते हैं क्योंकि वो मेराइन इकोसिस्टम में पहुंच जाते हैं, ठीक है। और ये किस में पाए जाते हैं? ये मेनली आपको कॉस्मेटिक्स में मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे ये स्क्रब आता है या फेस वॉश वगैरह आता है इसमें, या फिर टूथपेस्ट है इसमें भी ये मिलता है। तो इस जो डेली नीड्स की चीज़ें होती हैं उसमें ये मिल जाता है। और इसका साइज़ इतना कम होता है, मतलब इतना स्मॉल साइज़ होता है कि ये आपको विजिबल नहीं होता है। और ये पॉलीथीन के थ्रू, पेट्रोकेमिकल प्लास्टिक्स के थ्रू, इन सब के थ्रू जो है मेराइन सिस्टम में पहुंच जाता है। और होता क्या है, जो मेराइन पॉपुलेशन होती है वो इनके खा लेती है और इसी वजह से जो है वो डिग्रेड नहीं हो पाता है और उनकी डेथ हो जाती है मेराइन एनिमल्स की। तो इसका सही आंसर ए है। आगे बढ़ते हैं। Recently there was a growing awareness in our country about the importance of Himalayan nettle because it is found to be a sustainable source of anti-malarial drug, biodiesel, pulp for paper industry या टेक्सटाइल फाइबर। इसका सही आंसर बी है, टेक्सटाइल फाइबर, ठीक है। इसकी जो हिमालयन नीटल है, हिमालयी बिच्छू बूटी इसको बोलते हैं, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, ये किसका सोर्स है? तो ये सोर्स है टेक्सटाइल फाइबर का। फाइबर प्रोड्यूस करता है ये, और इससे होता क्या है, लोगों को लाइवलीहुड का भी एक सोर्स मिल जाता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर डी है। आगे बढ़ते हैं। For the measurement estimation of which of the following are satellite images remote sensing data used? ये किसके लिए यूज होता है? Chlorophyll content in the vegetation of a specific location, greenhouse gas emission from rice paddies of a specific location, land surface temperatures of a specific location. तो इसका सही आंसर डी है, तीनों ही ठीक हैं। ये यूज़ होता है क्लोरोफिल कंटेंट जो होता है वेजिटेशन में, मिनरल्स जानने के लिए, या फिर हमें लैंड यूज़ की मॉनिटरिंग करनी है उसके लिए हम रिमोट सेंसिंग डेटा यूज़ करते हैं, या ये देखने के लिए डिफॉरेस्टेशन कहाँ पे हुआ है, डेजर्टिफिकेशन कहाँ है, या इन्वेसिव स्पेसीज के लिए देखने के लिए, उनकी लोकेशन को ट्रेस आउट करने के लिए, ठीक है ना, उसके लिए यूज़ होता है। फिर ये रेडियोमीटर्स यूज़ होते हैं उनसे क्या होता है कि हमें केमिकल्स के बारे में पता लगता है, ठीक है। रेडियोमीटर से हमें केमिकल्स के बारे में पता लगता है। फिर हमें पता लगता है पॉल्यूटेंट्स के बारे में, ठीक है, ये हो गया। और साथ ही साथ हमें ये भी पता लग जाता है कि रेनफॉल के क्या प्रोस्पेक्ट्स हैं, कहाँ रेन आएगी, टेम्परेचर कैसा है किस पर्टिकुलर लोकेशन का, वेजिटेशन कैसी है, बहुत सारे इसके यूजेस हैं। तो इसका डी सही आंसर है। फिर आता है छत्तीसगढ़, एमपी, महाराष्ट्र, उड़ीसा। ये स्टेट्स के रेफरेंस में हमें क्या बताना है? In terms of percentage of forest cover to the total area of state, which one of the following is the correct ascending order? मतलब परसेंटेज के टर्म्स में बताना है कि सबसे कम कहाँ है, फिर उससे ज़्यादा और उससे ज़्यादा, जो भी ये स्टेट्स गिवन हैं इनके। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है ये फॉरेस्ट रिपोर्ट 2017 से लिया हो गया है, ठीक है। अब तो नई रिलीज़ हो गई है, फिर भी दे रखा है तो हम एक बार देख लेते हैं। इसका जो आंसर है वो सी है। सबसे पहले महाराष्ट्र है, फिर एमपी है, फिर उड़ीसा है और फिर छत्तीसगढ़ है, ठीक है। अब इसके लिए जो है इंडियन फॉरेस्ट रिपोर्ट जो 2019-20 की आई है, अब वो पढ़नी पड़ेगी, वही करंट है, उसी में से पूछा जाएगा, इसमें से पूछने के चांसेस काफ़ी कम है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि इनमें से स्टेटमेंट्स कौन सी सही हैं डिपॉजिट्स ऑफ मीथेन हाइड्रेट के बारे में। Global warming might trigger the release of methane gas from these deposits. Large deposits of methane hydrate are found in Arctic tundra and under the seafloor. Methane and atmosphere oxides to carbon dioxide after a decade or two. देखिए इसका सही आंसर ए है, फर्स्ट ठीक है और सेकंड ठीक है, ठीक है। मीथेन हाइड्रेट का क्या है करेक्ट, क्या है? ग्लोबल वार्मिंग ट्रिगर कर सकती है मीथेन गैस के रिलीज को फ्रॉम these deposits, मतलब मीथेन गैस रिलीज हो सकती है, ये कहना चाह रहे हैं ये कि टेम्परेचर जब बढ़ेगा तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी तो उससे मीथेन गैस रिलीज होगी, ये बात बिल्कुल सही है। और ये जो दूसरा पॉइंट है कि large deposits of methane hydrate are found in Arctic tundra and under the sea floor, तो ये भी स्टेटमेंट ठीक है कि सी फ्लोर में और आर्कटिक टुंड्रा में मीथेन हाइड्रेट्स पाए जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Carbon monoxide, methane, ozone, sulphur dioxide, which of the following above are released into atmosphere due to burning of crop या बायोमास रेजिड्यू। देखिए इनमें से किसी किसी आंसर में जो है की में इसका आंसर सी दे रखा है, यानी कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड, लेकिन कहीं पर इसका आंसर डी भी दे रखा है, मीथेन और ओजोन भी रिलीज होता है। वैसे अगर देखा जाए तो जब बायोमास रेजिड्यू बर्न होता है तो चारों ही रिलीज होती हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड, मीथेन, ओजोन और सल्फर डाइऑक्साइड। तो इसका आंसर आप डी भी मान सकते हैं, लेकिन इसका आंसर सी भी हो सकता है, ठीक है।
Adriatic Sea, Albania, Black Sea, Croatia, Caspian Sea, Kazakhstan, Mediterranean Sea, Morocco, Red Sea, Syria. अब बताना है कि ये बॉर्डरिंग एयर कंट्री है और इसके जो आसपास है कौन सी सी है। तो अगर हम इसका आंसर देखें तो इसका आंसर बी है, 1, 3 और 4। एड्रियाटिक सी अल्बानिया के पास है, कैस्पियन सी कजाकिस्तान के पास है और मेडिटेरेनियन सी मोरक्को के पास है। लेकिन क्रोशिया के पास में जो है वो एड्रियाटिक सी है फिर से, ठीक है। अल्बानिया और क्रोशिया के पास एड्रियाटिक सी है और जो सीरिया है वहाँ पे है मेडिटेरेनियन सी। मेडिटेरेनियन सी से रिलेटेड बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं upsc में, इसको तो बिल्कुल याद कर लीजिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये। जो मैं क्वेश्चंस बना रही हूँ ये लास्ट ईयर्स के, इसमें बहुत बार ये क्वेश्चंस आ चुके हैं मेडिटेरेनियन सी से, इसलिए उसको बाय हार्ट याद कर लीजिए कि इसके आसपास की सीज़ कौन है, इसके आसपास की कंट्रीज़ कौन है, ये किस किस कंट्रीज़ का बॉर्डर टच करती है। ये सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आगे बढ़ते हैं। Among the following which one is the largest exporter of rice in the world in the last 5 years? बताइए कौन सा जो है इनमें लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है राइस का, चाइना, इंडिया, म्यांमार या वियतनाम। तो इसका सही आंसर बी है, हमारा इंडिया ही है। ऐसा क्यों है कि इंडिया लार्जेस्ट एक्सपोर्टर बन गया है राइस का? ऐसा इसलिए है क्योंकि देखिए पहले जो बासमती राइस होता था उसका ही एक्सपोर्ट अलाउड था, लेकिन हमें पता है कि राइस की बहुत सारी वैरायटी होती हैं, नॉन बासमती राइस भी काफ़ी, मतलब बहुत सारे ऐसे वैरायटी हैं जो कि नॉन बासमती राइस है इंडिया में। तो अभी तक उनके एक्सपोर्ट पर बैन था, बट अब जो है उसको बढ़ा दिया गया है। मतलब बैन तो नहीं कहेंगे आउटराइटली, बट हाँ उसका एक्सपोर्ट काफ़ी बढ़ गया है जो नॉन बासमती राइस है, ठीक है। तो इस वजह से जो है इंडिया का पोजीशन इसमें काफ़ी अच्छी हो गई है एक्सपोर्टर के टर्म्स में। अब अगर हम ये देखें कि ग्लेशियर ये है और रिवर ये है, तो कौन सा सही मैच है? बंदरपूंछ, यमुना, बाराशिंगरी, चेनाब, मिलाम, मंदाकिनी, सियाचिन, नुब्रा, जेमू, मानस। इसका सही आंसर ए है। बंदरपूंछ यमुना ठीक है, बाराशिगरी चेनाब ठीक है और सियाचिन नुब्रा ठीक है। अगर हम बात करें मंदाकिनी की तो ये चोराबारी ग्लेशियर है, वहाँ से निकलती है, ठीक है। और मानस इसका ओरिजिन है कामेंग, अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। तो सही आंसर इसका ए है। अब आगे देखते हैं। In India use of Carbofuran, methyl parathion, phorate and triazophos is viewed with apprehension. These chemicals are used as, इनको हम किसकी तरह यूज़ करते हैं? कार्बोफ्यूरॉन, मिथिल पैराथिन, फोरेट, इन सबको किस लिए यूज़ करते हैं हम? पेस्टिसाइड्स का काम करते हैं ये एग्रीकल्चर में। ठीक है, तो इसका सही आंसर ए है, पेस्टिसाइड्स इन एग्रीकल्चर। पेस्टिसाइड्स के लिए बचने के लिए और जो हैजार्डस केमिकल्स हैं उनसे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? Organic farming. इससे क्या होता है ना, हमारा जो environment है वो भी पॉल्यूटेड नहीं होता है, और अगर हम बात करें इसके कंजम्पशन की तो ह्यूमन और एनिमल्स को भी इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन है, इसमें हमें ये बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। Under Ramsar Convention it is mandatory on the part of Government of India to protect and conserve all the wetlands in the territory of India. That Wetland Conservation and Management Rule 2010 were framed by the Government of India based on the recommendation of Ramsar Convention. Wetland Conservation and Management Rule 2010 also encompassed the drainage area or catchment regions of the wetland as determined by the authority. इसका सही आंसर सी है। थर्ड स्टेटमेंट ठीक है कि ये जो वेटलैंड कंजर्वेशन और मैनेजमेंट रूल्स 2010 है ये ड्रेनेज एरिया की भी बात करते हैं। ठीक है, इसमें जो वेटलैंड्स को ड्रेनेज एरिया से भी डिटरमाइन किया जाता है। अब देखिए जो फर्स्ट है कि ये रामसर कन्वेंशन में ये मैंडेटरी है गवर्नमेंट के लिए कि वो सारे वेटलैंड्स को कंजर्व करे, तो देखिए ऐसा कोई बाइंडिंग प्रोविज़न नहीं है, रामसर में कोई बाइंडिंग प्रोविज़न नहीं है। कम से कम बस ये है, कम से कम एक साइट को रामसर का क्राइटेरिया मीट आउट करना है। ठीक है, एक साइट को लिस्ट ऑफ वेटलैंड्स में लाने के लिए इसको एक ऐसी साइट होनी चाहिए जो कि रामसर के क्राइटेरिया को फुलफिल करे। और इसका एम क्या है? यही है, conservation and wise use of wetlands. आगे चलते हैं। Agriculture soils release nitrogen oxides into environment, cattle release ammonia into environment, poultry industry release reactive nitrogen compounds into environment. इसका सही आंसर डी है, 1 2 3 तीनों ही ठीक हैं। एग्रीकल्चर सॉइल्स जो होते हैं वो नाइट्रोजन रिलीज करते हैं environment में, क्योंकि सॉइल में नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है और उसके बाद जब वो यूज़ होता है तब वो फिर नाइट्रोजन ऑक्साइड्स रिलीज़ करता है। इसी तरह से कैटल जो होती है वो अमोनिया रिलीज़ करती है और poultry industry nitrogen compounds release करती है।
What is common to the places known as Aliyar, Isapur and Kangsabati? Recently discovered uranium deposits है ये, या फिर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, या फिर अंडरग्राउंड केव सिस्टम है, या वाटर रिजर्वॉयर है। तो ये वाटर रिजर्वॉयर है, ठीक है। In the context of proposals to the use of hydrogen enriched CNG, जिसको हम HCNG बोलते हैं, as fuel for buses in public transport, consider the following statements. इनमें से बताना है कौन सा सही है। Main advantage of use of HCNG is elimination of carbon monoxide emissions. HCNG as fuel reduces carbon dioxide and hydrocarbon emissions. Hydrogen up to 1/5 by volume can be blended with CNG as fuel for buses. HCNG makes the fuel less expensive than CNG. तो इसका सही आंसर ए है। फर्स्ट ठीक है कि जो मेन एडवांटेज है HCNG का वो क्या है कि जो कार्बन मोनोऑक्साइड्स होते हैं वो रिलीज नहीं होते हैं, वो एलिमिनेट हो जाते हैं, ठीक है। अब HCNG होता क्या है, इसमें CNG और कुछ परसेंटेज हाइड्रोजन की मिक्स कर दी जाती है, तो ये बन जाता है HCNG। इससे एमिशन काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं, लेकिन ये कॉस्टली होती है CNG से, CNG के कंपैरिजन में ये कॉस्टली है, ठीक है। Why are dew drops not formed on cloudy night? Cloudy nights पे ड्यू ड्रॉप्स क्यों नहीं बनते हैं? Clouds absorb the radiation release from earth surface. Clouds reflect back the earth's radiation. Earth surface would have low temperature on cloudy nights. Clouds deflect the blowing wind to ground level. इसका सही आंसर बी है। ड्यू इसलिए नहीं बनती है क्लाउडी नाइट्स में क्योंकि जो क्लाउड होता है वो अर्थ के रेडिएशन को रिफ्लेक्ट बैक करता है, जो भी आता है उसको रिफ्लेक्ट बैक कर देता है। ड्यू कब बनती है? जब स्काई बिल्कुल क्लियर होता है, क्योंकि उस समय क्या होता है कि इवेपोरेशन बहुत ज़्यादा हो रहा होता है, ठीक है। ट्रीज जो होते हैं रात में ठंडे होते हैं, इवेपोरेशन ज़्यादा होता है, इसलिए ड्यू बन जाती है। ड्यू बनने के लिए एक इंपॉर्टेंट कंडीशन ये होनी चाहिए कि स्काई जो होता है वो क्लियर होना चाहिए। Consider the following statement. 44th Amendment to the Constitution of India introduced an article placing the election of the Prime Minister beyond judicial review. Supreme Court of India struck down the 99th Amendment to the Constitution of India as being violative of the independence of judiciary. इसमें से बताना है कौन सा ठीक है, तो सेकंड ठीक है, इसमें B2 only correct है।
क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जो NJAC आया था, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमेटी, इसको स्ट्रक डाउन कर दिया था और इसको क्या बताया था? अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताया था। क्यों अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताया था? इसमें ये कहा गया था कि अगर हम इस सिस्टम को लाते हैं तो इससे जो जजेस हैं, जो जुडिशरी है, उसकी इंडिपेंडेंस हर्ट होती है। ये कोलिजियल सिस्टम को रिप्लेस, जो कोलेजियम सिस्टम है जजेस के अपॉइंटमेंट से रिलेटेड, उसको ये रिप्लेस कर देगा। अब इसमें क्या था कि जो अपॉइंटमेंट और ट्रांसफ़र होगा जजेस का, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट का हो या हाई कोर्ट का हो, तो वो एक कमेटी होगी NJAC, वही करेगी। इसमें कौन कौन था? इसमें CJI था यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, दो सीनियर जजेस, union minister of law and justice और दो एमिनेंट पर्सन्स। ठीक है, अगर फर्स्ट पॉइंट की बात करें, 44th Amendment to the Constitution of India introduced an article placing the election of PM beyond judicial review. तो ये इसका आंसर गलत है क्योंकि 44th amendment में नहीं ऐसा करा था 39th amendment ने। ठीक है, इससे क्या हुआ था, जो प्रेसिडेंट हैं या वाइस प्रेसिडेंट हैं या प्राइम मिनिस्टर हैं या फिर स्पीकर हैं लोकसभा के, तो वो हो गए थे बियॉन्ड जुडिशियल रिव्यू, उनका जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता था। और ये कब पास हुआ था? इमरजेंसी के टाइम में 1975 से 77 के बीच में। ठीक है, अब देखते हैं, ये क्वेश्चन रिलेटेड है सुप्रीम कोर्ट के जज से ही, कौन सा करेक्ट है ये बताना है। Motion to impeach a जज of Supreme Court of India can not be rejected by speaker of Lok Sabha as per the जजेस inquiry act 1968। Constitution of India defines and gives details of what constitutes incapacity and proved misbehavior of the judges of Supreme Court of India. Details of process of impeachment of the judges of Supreme Court are given in Judges Inquiry Act. If the motion for impeachment of a judge is taken up for voting, the law requires the motion to be backed by each house of parliament and supported by majority of total membership of that house and by not less than 2/3 of the total members of that house present and voting. इसका सही आंसर सी है, थर्ड और फोर्थ ठीक है। थर्ड में क्या रखा है, जो डिटेल्स होंगी इम्पीचमेंट के प्रोसेस की, वो ये जो एक्ट है जजेस इंक्वायरी एक्ट, इसमें दिया गया है, ये बिल्कुल ठीक बात है। और अगर इम्पीचमेंट का मोशन पास होता है तो फिर वो दोनों हाउसेस के द्वारा पास होता है। ठीक है, इसको अभी डिटेल में बताएंगे तो ये भी ठीक है। अगर बात करें कि स्पीकर एक्सेप्ट कर भी सकता है या नहीं भी कर सकता है। जैसे इसमें लिखा है कि उसको रिजेक्ट नहीं कर सकता स्पीकर, तो ये गलत है, वो कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है, ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं है, ठीक है। और कॉन्स्टिट्यूशन में कह रखा है कि इनकैपेसिटी ऑफ प्रूफ मिसबिहेवियर क्या है, तो ये भी गलत है क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं बताया गया है। अब देखिए जजेस को रिमूव कैसे किया जाता है। पार्लियामेंट एड्रेस करता है, प्रेसिडेंट को बोलता है कि उसका रिमूवल ऑर्डर पास करने के लिए, तो दोनों हाउस उसको सपोर्ट करते हैं, ठीक है। रिमूवल मोशन लोकसभा में 100 मेंबर साइन करते हैं और राज्यसभा में 50 मेंबर साइन करते हैं। जो स्पीकर और चेयरमैन होता है वो उसको मना भी कर सकता है और उसको मान भी सकता है। इसके लिए क्या होता है कि 3 मेंबर की कमेटी बिठाई जाती है मैटर इन्वेस्टिगेट करने के लिए कि क्या कारण है कि इनके रिमूवल के लिए कदम उठाया गया है। तो अगर वो गिल्टी पाए जाते हैं, जो ये कमेटी की रिपोर्ट आती है उसके अकॉर्डिंग गिल्टी पाए जाते हैं, तो स्पेशल मेजॉरिटी से मोशन पास कर दिया जाता है, ठीक है। मोशन को स्पेशल मेजॉरिटी से पास कर दिया जाता है और फिर उसके बाद क्या होता है, प्रेसिडेंट जो है रिमूवल ऑर्डर पास कर देते हैं, क्योंकि जजेस को रिमूव अल्टीमेटली प्रेसिडेंट ही करते हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर सी है, 3 ठीक है और 4 ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। The ninth schedule was introduced in the Constitution of India during the Prime Ministership of Jawaharlal Nehru, Lal Bahadur Shastri, Indira Gandhi या मोरारजी देसाई। तो ये नाइन्थ शेड्यूल जो था जवाहरलाल नेहरू के सामने इनके प्रेसिडेंटशिप में इंट्रोड्यूस हुआ था। ये किससे रिलेटेड है? नाइन्थ शेड्यूल लैंड रिफॉर्म और एबॉलिशन ऑफ ज़मींदारी सिस्टम से, ठीक है। जो भी लैंड रिफॉर्म हुए थे या जो भी ज़मींदारी सिस्टम थे उनको ख़त्म किया गया था, ठीक है, और लैंड रिफॉर्म्स नए लाए गए थे, उससे रिलेटेड है ये। और इसका जो पहला अमेंडमेंट है उससे रिलेट करता है ये, फर्स्ट अमेंडमेंट 1951 से रिलेट करता है, ठीक है। लेकिन हाँ, नाइन्थ शेड्यूल में एक चेंज बाद में क्या हुआ था कि इसको जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत लाया गया था। पहले ये था कि इसमें जो आ गया वो सुप्रीम कोर्ट इस पर कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अब ऐसा नहीं था, अब ये जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत हो गया था, ठीक है। अब आते हैं, coal sector was nationalised by the government of India under Indira Gandhi. Now coal blocks are allocated on lottery basis. Till recently India imported coal to meet the shortages of domestic supply, but now India is self sufficient in coal production. देखिए इसका सही जवाब ए है। कोल सेक्टर नेशनलाइज किया गया था सरकार के द्वारा इंदिरा गांधी के समय में, ठीक है। लेकिन ये बिल्कुल गलत है कि कोल जो है लॉटरी बेसिस पर एलोकेट किया जाता है, इसका तो ऑक्शन होता है ना, हम जानते भी हैं कोल ऑक्शन की न्यूज़ आती रहती है अक्सर, तो ये गलत है। फिर जो इसका थर्ड पॉइंट है ये तो बिल्कुल ही गलत है। क्या इंडिया अभी कोल प्रोडक्शन में सेल्फ सफिशिएंट हो गया है? बिल्कुल नहीं हुआ है, आज भी तो इम्पोर्ट करता ही है इंडिया, आज भी इम्पोर्ट करता है कोल। तो इसका ये जवाब बिल्कुल गलत है, इसका आंसर ए है।
Parliament Prevention of Disqualification Act 1959 exempt several posts from disqualification on grounds of office of profit. Above mentioned act was amended 5 times. Term office of profit is well known, well defined in the Constitution of India. इसका सही आंसर ए है, फर्स्ट ठीक है और सेकंड ठीक है। देखिए जो पार्लियामेंट है प्रिवेंशन ऑफ डिस्क्वालिफिकेशन में वो कुछ पोस्ट को एग्जेम्प्ट करता है फ्रॉम डिस्क्वालिफिकेशन। क्यों? On the grounds of office of profit, मतलब चूंकि वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में आ रही हैं इसलिए वो डिस्क्वालीफाइड नहीं है। ठीक है, एक बार फिर से देख लेते हैं। Parliament Act 1950 exempt several post from disqualification on grounds of office of profit. कुछ पोस्ट हैं जिनको वो डिस्क्वालिफिकेशन से एग्जेम्प्ट करता है, किन ग्राउंड पे? क्योंकि वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट है। Above mentioned act was amended 5 times. ये बात ठीक है कि ऑफिस ऑफ इसको जो है एक्ट को, पार्लियामेंट एक्ट को 5 बार अमेंड किया जा चुका है, लेकिन क्या ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को वेल डिफाइंड किया है कॉन्स्टिट्यूशन में? The answer is no, नहीं किया गया है। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के बारे में बताया ही नहीं गया है कॉन्स्टिट्यूशन में अच्छी तरीके से कि ये एक्चुअली होता क्या है। ठीक है, इसी के बेसिस पर कई कंट्रोवर्सीज भी जनरेट होती हैं ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के नाम पर कि एक्चुअली ये है क्या, तो ये इसको इतना अच्छे से डिफाइन नहीं किया है, इसलिए कई कंट्रोवर्सीज भी जनरेट होती हैं। देखिए आर्टिकल 102 है एक, ठीक है, और एक है 191 कॉन्स्टिट्यूशन का, जो बार करता है एमपी को और एमएलए को कि वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट की पोस्ट होल्ड नहीं करेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत। ठीक है, तो ए इसका सही आंसर है। Under which schedule of the Constitution of India can the transfer of tribal land to private parties for mining be declared null and void? Third schedule, fifth schedule, ninth schedule या 12th schedule? किसमें है कि जो लैंड ट्रांसफ़र है, इसमें यह है कि ट्राइबल लैंड प्राइवेट पार्टीज़ को माइनिंग के लिए नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर बी है, फिफ्थ शेड्यूल में है। हम जानते हैं कि जो फिफ्थ शेड्यूल है वो शेड्यूल एरिया और शेड्यूल ट्राइब से रिलेटेड है। ठीक है, तो इसका सही आंसर फिफ्थ शेड्यूल है। सिक्स शेड्यूल किससे रिलेटेड है? वो ट्राइबल एरिया से रिलेटेड है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। अब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताइए कि सेकेंड और थर्ड शेड्यूल किससे रिलेटेड है। नाइन्थ शेड्यूल किससे रिलेटेड है? अभी हमने देखा था लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड है। ठीक है, तो सही आंसर बताइए कि सेकेंड और थर्ड शेड्यूल किससे रिलेटेड है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.